हलो स्ट्रेंट्स आप सभी का स्वागत है एक्स law classes में आज हम आपके लिए लेकर आए है law of evidence के most important mc question part 2 यह part 2 हमारा solve paper है जो आपके exam आये थे उसका हम solve paper लेकर आए हैं इससे पहले हम part 1 अप्रूट कर चुके हैं जिनमें हमने total 23 question को solve क्या ही किया था अब हम start करें question number 24 से यदि आपने अभी तक हमारे चनल को subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चनल को subscribe जरूर कर ले जिससे आगे आने वाली वीडियो की notification आपके पास पहुसती रहे और अपने दोस्तों को भी इस वीडियो की link जरूर शेयर करें इससे वो भी इसका लाब आप उठा सकें तो चली start करते हैं question number 24 दूधनात पांडे versus उत्तर में इस राज्य का पास सम्मधित है option a register से option b अन्यंत्र उपस्तिती रहने से option c स्विक्रती से option d सहपरादी से तो इसका सही उत्तर क्या होगा इसका जो सही उत्तर है वह है option b अन्यंत्र उपस्तित रहने से तो यदि आपने option भी ठीक किया है तो आपको कुष्ण बिल्कुल सही हो गया है और यह question आपका AIB हो जुडिसरी हो AP हो दूधनात पांटे versus उत्तर में राज्य का जो केस है यह काफी most important case है तो इसके बारे में अक्सर question पूछा जाता है तो इससे आप अच्छे से याद रख है नेक्ट कुष्ण है कुष्ण नमर 25 मिर्जा अकपर वर्सिस एंपररवाद के सिद्धान से संबंदित है option A सड्य अंत्र, option B अन्यत्रोपसिती, option C रैस जेस्ट्र, option D उपरूप में से कोई नहीं तो इसका जो सही होत्तर है वह option A सड्य अंत्र से तो आपने यह यदि option A टिक क्या है तो आपका कुष्ण बिल्कुल सही हो गया है नेक्ट कुष्ण कुष्ण नमर 26 साक्षय अधिन्यम की निम्नुले से किस धारा में स्वीकृति को परिभास्यत किया गया है option A धारा 16, option B धारा 17, option C धारा 20, option D धारा 21 तो इसका सही उत्तर क्या होगा इसका जो सही की उत्तर है वहां option B धारा 17, तो यह आपका option B बिल्कुल सही है यदि आपना option B ठीक है आपको को ठीक हो गया है और जालते कुष्ण बच्चों का यह कुष्ण बिल्कुल सही होगा क्योंकि यह तो नॉर्मल कुष्ण है आपको बाता ही होगा इसके बारे में नेक्स कुष् 27 स्वीक्रती किन विक्ति उद्वारा की जा सकती है इस सम्मद में किन धारों में प्रावधान है option A धारा 18, 19, option B धारा 18, 21, 22, option C धारा 18, 19, 20, option D धारा 20, 21, 22 तो इसका सही होतर क्या होगा इसका जो सही होतर है वो option C 18, 18, 19, 20 तो यदि आपने option C ठीक है तो आपका कोश्ण ब 28 प्रश्ण यह है कि क्या A द्वारा B को बेचा हुआ घोड़ा अच्छा है, B A से कहता है कि जाकर C से पूछलो, C इस बारे में सब कुछ जानता है, C का कथन स्वीक्रती है, वो प्रयुक्त दर्श्टांद साक्ष अधिनम की किस धारा से सम्मदित है, option A धारा 20, option B धारा 21, option C धारा 22, option D धारा 22, तो इसका कौन सा option सही है, बताइए यदि आपने कौन सा option टिक क्या है, वो आपने पहले बताइए, यह जो इलिस्टेशन है आपका, जिडिस्री में अकसर में से एक्जाम में पूछा जाता है, समस्या की तोर पर, तो वो हमें आप वहां सॉल्व करना होता है, बाकि प्रीम में भी अकसर पूछा जाता है, तो इसे आप अच्छे से याद रखें, बाकि इसका जो सही हुत्तर है, वहां option A, धारा 20 से संब्धेत है, ठीक है, यह जो दिया दे, आपने option A टिक क्या है, तो आपका कौशन में प्रकुल सही हो गया है, Q29, निम्न में से कौन सा प्रावधान, इंट्रेस्ट, री पब्लिक, अट्सेट फिनिस लिटियम, विदिक सुक्ति पर आधारित है, option A, 22A, option B, 24, option C, 23, option D, 21, तो इसका सही उतर क्या है, इसका जो सही उतर है, option C, 23, Q30, पुलिस ऑफिसर को दी गयी संस्विकृति ग्राहे नहीं होती है, option A, 24, option B, 25, option C, 26, option D, 27, तो इसका सही उतर क्या होगा, इसका जो सही उतर है, बाकी option B है, जो सही उतर है, यानि option B के तेगा धारा 25 के तेगा police officer जो अभ्योक्त जो संसुकरती करता है तो वो ग्रहाय नहीं होती है और यदि 27 में वोसे श्ट्ट्रइथी करता है करता है तो तो वसको अगरता लए तेटाल नेंगे और वो जो अगरत जो पता चल रहा है तो इससैंगी उसको का पता बैदाल जाता हैह उसको मानना जाता है प्रेणा धमकिया वचन द्वारा प्राप्तसंस्वीक्रति ग्राहन नहीं है, किस प्रापधान में की दिया गया है, option A, 23, option B, 24, option D, 25, option D, 26, तो इसका सही उत्तर क्या है, इसका जो सही उत्तर है, वह option B, 24, तो यह दिया आपने option B, टिक क्या है, तो आपका कूशन बिलू सही ह किस वाद में निरत हुआ कि साक्षे दिनम की धारा 27 धारा 24 पच्चिस 26 का अबवाद है यानि जो धारा 27 है वधारा 24 पच्चिस 26 का अपवाद है तो यह किसमें निडित किया गया था तो यह निडित किया गया आपका इनायत अल्ला वर्सिस महरास्ट राज्य तो यदि आपने option B क्या किया है तो आपका question बिल्कुल सही है question number 34 सह अभ्यूक्त की विरुद संस्विक्रति के संब्ध में किस धारा में प्रावधान है option A. 31 धारा 31 के अधीन, option B. 30 के अधीन, option C. 33 के अधीन, option D. 34 के अधीन तो यह आपने option B. धारा 30 के अधीन प्रावधान किया गया है तो यदि आपने option B. टीक किया है तो आपका question बिल्कुल सही है स्विक्रतिया है option a निस्ट्राइक सबूत option b विवन option c a और b दोनों option d उप्रुपन से कोई नहीं तो इसका जो सही उतर है वह option b विवन तो यह आपने option b ठीक है तो आपका question बकुल सही हो गया है नेक्स challenge question 36 मिरत्यों कालन घोष्रा किस धहरा के अंतरगत से संगत है तो इसका जो सही उतर किया है उप्षन घारा 32 एक अंतरगत म्राइक loodhan सो संह कर बा PRESID damit तो इसका सही उतर क्या है इसका जो सही उतर है वो option A धारा 32 यानि धारा 32 के अंत्रगत यदि कोई अनिशुन साक्षित दिया जाता है तो वह ग्राय यानि इसो संगत होगा नेक्ष्ट कुष्चन कुष्चन नमर 38 पाकला नायन स्वामी वर्सेश एम्परर वाद किस संब्धित है ऑप्शन A विबंद के सिध्धान से अप्शन B सह अपरादी से अप्शन C मृत्युकालन घूश्रा से अप्शन C पच्छ द्रोही साक्षी से तो इसका सही उत्तर क्या होगा आपने कौन सा option टिक किया है वो आप हमें बताईए पाकलनायन श्वामी वर्सिस एंपरल किस से सम्मन्दित है यहां जो केस है संस्विक्रती और जो option C है हमारा म्रत्युकालिन कथन से सम्मन्दित है तो इसमें हमारा संस्विक्रती दिया नहीं है इसमें option दिया है म्रत्युकालिन कथन से तो हमारा option C बिल्कुल सही है तो यदि आपने option C टिक किया है तो आपका question बिल्कुल right है Question number 39 म्रत्युकालिन कथन ने में से किस विदिक सूपती पर आधारित है option A डेमनम साइन इंजूरिया option B इंट्रेस्ट रीपब्लिके अट्सिट फिनिस लिटियम option C नीमो मोरिट्यूरस प्रेस मिटरमेंटिरी option D एक्सियो परसोनलिस मोरिट्यूर कम परसोना तो इसका सही उत्तर क्या होगा आपने कौन सा option टिक क्या है वो आप हमें बताईए बाकी जो इसका सही उत्तर है वह option C नीमो मोरिट्यूरस प्रेस मिटरमेंटिरी Next question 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 number 40 मास्द्र किस ध्रा के अंतर का सुसंगत है option A adding 32 ा dab т gobierno धार पेटिस औपिस औप्षन धार्र पैटिस आप्ष Putting ४ औप्षन धारा 46 तो इसका सही उत्तर क्या है इसका जो सही उत्तर तो यदि आपने option C टिक क्या है तो आपका question बिल्कुल right है, question number 41, साक्षय अधिनयम की किस धारा में विधी पुस्तकों में की गई प्रविस्टिया सुसंगत है, option A धारा 36, option B धारा 35, option C धारा 37, option D धारा 38, तो इसका सही उतर क्या है, इसका जो सही उतर है, option D धारा 38, question number 42, 2, निम्न मैं से साक्षय अधिनयम की कौन सी धारा प्रांग नया यानि रैस जुडिकेटा के सिधान को निरुपत करती है, option A धारा 49, option B धारा 40, option C धारा 45, option D धारा 46, तो इसका जो सही उतर है, वह है option B धारा 40, next question, question number 43, साक्षय दिनम की किस धारा के तहट, डिजिटल हस्ताक्षर को सुसंगत बनाया गया है, option A धारा 45A, option B धारा 47A, option C धारा 14, option D धारा 115, तो इसका जो सही उतर क्या है, इसका सही उतर है option B धारा 47A, तो यदि आपने option B टिक किया है, तो आपका question बिल्कुल सही है, यह जो हम evidence के आपको question प्रवाइड किये है, माना कि solve paper है, लेकिन आपके AIB, APO, और judiciary के एक्जाम के लिए most important question है, इनका बार-बार अच्छे से revision करे आपके लिए in future बहुत ही helpful रहेंगे, ऐसा हमें उम्मीद है, ओकी तो अभी हमने total 43 question को solve कर लिया है, आगे भी हम next वीडियो में आपके लिए question लेकर के आएंगे, उमीद है आपकोई वीडियो ज़रू पसंद आई होगी, आप हमारे चैनल को ज्यादा से लाइक करें, शेयर करें, जिससे वो भी इसका लाव उठा सकें, ओकी थैंक यू सो मच